मेरे प्रिया शेश्यों, साधकों और आज के अबारे सभी जोतिश प्रेवी दर्शकों जुलाई महीने के राजश्य फल के इस विशेश कारेकर में आप सभी का स्वागत है इस महीने एक बहुत खास बात होने वाली है कि हम सब को दैविक क्रपा प्राप्त होने वाली है क्यों? कि भगवान जगनात की रत यात्रा का अवसर होगा वही चातुर मास अरंभ होंगी और साथ में हमें सदमार पर ले जाने वाले गुरुदेव को स्परण करने का पर्व होगा गुरुपुर्णिमा देवादी देव, महादेव, भोलेनात, शिव का स्रावण मास जो सबसे प्रिय होता है वो भी अवसर होगा और पहला सोमवार भी हमें जाते जाते आशिरवाद देगा तो आप सभी तैयार हो जाएं अपनी अपनी किस्मत को चमकाने के लिए आप आज के मेरे इस विशेश कारिकरम में यानि कॉम राज़ी वाले लोग जान पाएंगे बिजनस एंड वेल्थ का हल, जॉब एंड प्रॉफेशन का हल, महिलाओं और उनके फैमिली लाइफ के बारे में एजुकेशन और सेहत के बारे में भी हम जानेगे लेकिन आप इस बात को गोर करिएगा कि इस कारिकरम के अंत में आपको ऐसे विशेश में कोछ उपाये दूँगा जो कि आपके लिए लाप्रत होंगे और जुलाई को और ज्यादा बहतर बना देगे और एक विशेश बात कि यह राश्य फल हमारा मून सायन यानि चंदर राश्य पर आधरित होगा हमेशा की भाती कुम राश्य वाले लोगों मैं आपको आज का एक गुरु मंत्र दे रहा हूँ जो इस वहीं आपके बहुत काम आ सकता है आप तब तक नहीं हार सकते जब तक आप प्रियास करना छोड़ नहीं देते जब आपने प्रियास करना छोड़ दिया आप भार माज जाएंगे लेकिन नेरंतर प्रियास आपको सफलता की अंतीम सीड़ी तक पहुँचा के रहेगा अब आईए कुम राशे वाले लोगों का जो ग्रहूं का ब्रह्मनकाल है और कैसी कुंड़ी बन रही है इस पर एक नज़र डालते हैं इस वक्त कि आपकी ये कुंड़ी है सबसे पहरे में बात करूँगा सूरी की जो कि आपके बिजनस हाउस और पती पत्रें के संबंद के लॉड होकर संतान भाव में विराजबाने पंचम इस्तान में ये 15 जुलाई तक रहेंगे और 5 जुलाई के बाद माफ करेगा 6 हाउस में चले जाएंगे 16 जुलाई को जहां पर बुद के साथ बुद आदिती योग बनाएंगे लेकिन राहू के साथ ग्रहन दोश बनेगा अगर हम बुद की बात करें तो बुद आपके और उसकोप के अदर पंचमिस्तान संतान के लॉड भी है और कॉमन सेंस के लॉड भी है और साथ बिराजबान है 6 हाउस में और वो भी राहू के साथ जड़त वदोश बनाएंगे शुकर के अगर हम बात करें तो 4 ताउस यानि सुख बाव और 9 ताउस यानि भाग्य भाव के लॉड होकर 3 जुलाई तक 6 ताउस में रहेंगे रोग भाव में और राहू के साथ रहेंगे लेकिन 4 जुलाई से महिने के अंत तक 7 ताउस यानि बिजनस आउस में चले जाएंगे बहुत सुन्दर राज्योग बनेगा यहाँ यह इसपस्ट कर दूँ कि शुरुवात में ही आप लोगों को एक बहुत अच्छा देन मिल रहा कि एक से तीन तारिक तक शुक्र बुद्ध का लक्ष्मी नारान योग होगा इस पूरे महीने 6 आउस में राहू रहेंगे 9 आउस में देवताओं की गुरू रहेंगे 11 आउस में शनी और 12 आउस में मंगल उच्छ राशी के होकर बिराजित रहेंगे जो की ट्रैवल का गर है एकस्पेंसिस का गर है और यहाँ पर एक अंगारक दोश भी मंगल केतु का बनेगा तो हमें थोड़ा सा समझदार इसे चलना पड़ेगा चंद्रमा की अगर हम बात करें जो ट्रैवल करते करते कुछ अच्छे और पूरे यादे देखे जाते हैं यहाँ पर 13 और 14 तारिको 6 आउस में राहू के साथ ग्रेंड दोश 20 और 21 तारिको 9 आउस में गुरू के साथ बहान राजियोग बनाएंगे गज केसरी योग गज का मतलब है हाथी और केसरी का मतलब है सोना 25 और 26 को 11 तारिको यह रहेंगे शनी के साथ विश्दोश बनाएंगे और साथ में 17, 28 तारिकों यह 12 तारिकों चले जाएंगे जाँ मंगल के साथ तो मालक्ष भी योग बनाएंगे लेकिन केतु के साथ यह बना देंगे ग्रहन दोश अब आईए इस पहिटे में कुछ हमेशा की तरह एक दो दिन हम सब के बाहन से का शान्ती के गुजड़ते हैं तो मैं आपको कुछ डेट्स बता रहा हूँ उन डेट्स पर आप अपना और अपनों का खयाल जरूर रखें पहले तो 1, 27, 28 तारिकों जुलाई में चंदरबा बाहर बाहर बे रहेंगे 9 और 10 जुलाई को चौते, 8 और 19 जुलाई को आट पर रहेंगे जैसे मैंने कई बार काये कैं, भाग्ये बरोस से मद बैठिए, भाग्ये लंगडा है उसे कर्म की बैसाखी से चलाया जा सकता है और भाग्ये बरोस से बैठने पर एक समस्य यह भी रहती है कि हम आलसी हो जाते हैं सफलता के मिलने के लिए लगभग काम कर पाईए नहीं तो आप हताश और निराश भी हो सकते हैं धैरिय जो इतना जो इंसान धैरिय और साहस को सई समय पर यूज करता है उस इंसान को तकलिफ है कम से कम आती जिससे लक्षे की तरफ बढ़ने में काम या भी मिलती है इतना प्रोडक्शन होना चीए मेरे इतनी सेल होने चीए इतनी मेरी आंदरी होने चीए वो लक्षे आपने बनाए उस लक्षे के साफ से मोडर सपरंडरी बनाईए यानि कारिक शैली अपने तयार करी मुझे कैसे किसा आगे बढ़ना है फिर आप देखेंगे कि यह बहिना आ सब्सक्राइब करें तो थोड़ा से एवाइड करें पूरी जानकारी लेकर फिर आपको माल देना चाहिए आपके द्वारा किये प्रयासों को अच्छी और वांचे सफलता मिलने के लिए कटोर परिश्ट्रम ही सबसे बढ़िया होगा जिससे आप फाइनेंस अच्छा जु किस प्रकार करते हैं या आपके विवेक पर नेरबर करेगा इस दौरान आपकी मान प्रतिष्टा में वर्दी वर्दी होगी किन्तों कुछ मामलों में धन अधिक व्याय होता रहेगा जिसे आप नीजी समस्या मान कर परिश्रान रहें तेरा चाहुदा पच्छीश और शब में हैं लेकिन कर्म में नजर नहीं आएगी इस मेंने कुछ आलत से का भाव रहेगा आप कोशिश करोगे अपने या भी सब कुछ हो जाए तो ठीक है एफट आप पूरे नहीं कर पाएंगे या फिर जहां पर करने चाहिए वह नहीं कर पाएंगे आपको समवात बहुत अच चमकना चाहते हो दोस्त तो उसकी तरह टपना भी सीखना पड़ेगा इसलिए इस महीने में चाहूंगा कि आपको चमकने के अवसर तो जज्रूर मिलेंगे लेकिन आप उन अवसर को कैसे उपयोग मिलेते हैं कैसे अवसर को बनाते हैं या आप पर नेरपर करेगा वही दीर देरे सफलता के संकेत आपको मिलते रहेंगे और आगे बढ़ जाएंगे हलांके कुछ परतीकूल इस्तिया भी आपकी बनेगी यानि आपके विपरित आप कुछ करने जाएंगे वैसा आपको माहुल नहीं मिलेगा वैसा रिजल्ट नी मिलेगा तो आप तकलीफ मासकते हैं हताश हो सकते हैं मैं चाहूंगा कि हताश आपको दूर भगाईए और एफ़र्ट जादा करिए थोड़ी सी सावधानी आप जरूर बढ़ते हैं जिन लोगों के साथ आप ट्रैवल करते हैं उन मेंसे कुछ लोग आपके राज को जानकर दूसरों को बता सकते हैं आप अपने राज किसी को ना बताए यहां तक ही अपने चिर जो आपका दोस्त है जो आपका कलीक है जिसको आप सब कुछ अपना समझते हैं उस से भी अपने राज को दूर रखना चाहिए आपकी sales, purchase, marketing की जो skill है उसको और बहतर करने के लिए इस महीने skill development के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए इसके लिए आपको किताब पढ़ सकते हैं आपको जो YouTube पर वीडियो देख सकते हैं सेमिनार अटेंड कर सकते हैं दोस्तों से group discussion कर सकते हैं आप अपने skill को development करें तो मज़ा आएगा अनिता आपको कुछ परिशानियों के सामना भी करना पड़ सकते हैं इस महीने job change, promotion, transfer इसके बारे में खयाल चोड़ दीजिए हाँ, जिन लोगों की पढ़ाई पूरी हो चुकि जौब लगने का योग है उनके योग अच्छे, इस महीने मंगल उचराशी के हैं और गुरू भागिस्तान से लगन को द्रिश्टी डाल रहे हैं जिस कारण ये ताय है कि आपको government job की जो इच्छा है उसके chances बट रहे हैं तो वैसे परियास आप करना शुरू करते जीए इस महीने रिजल्ट नी मिलेगा क्योंकि गरहन दोश बना हुआ है तो थोड़ा से एलिट रहे हैं आईए बात करते हैं महिलाओं, मातों, बेहनों की और उनकी family life की है इस महीने आप अपने नीजी संबंद को बहुत मजबूत करने का प्रियास करती हुई नजर आएंगी यानि आपको समझ में आ चुका है कि अब ego, jealous और गुसा, वानी को खराब करने से कोई लाब नहीं मिलता है आप अपने साथ जो संबंद लोगों से चाहती है, वैसे संबंद आपको लोगों के साथ बनाने पड़ेंगे साथी की इच्छा और सहबती के अनुसार किसी स्थान में जाने की आपकी तैयारी हो रही है यानि अगर आप किसी relationship में हैं तो आपके इस मेंने बहुत अच्छा एक खुब सुरा ट्रेवल हो सकता है अगर आप पती पत्री हैं तो भी ट्रेवल के chances बढ़ रहे हैं हलांकि आप उन्हें इस दोरान कुछ आकर शक जरूरी वस्तों को उपाहर देने के मूड में नज़र आएंगे मैं चाहता हूँ कि आपका शुकर बहुत अच्छी पोजिशन में होंगे जो की gift के लिए perfect है तो ऐसा कोई सुगंदित, कोई खुश्बुदार या जरूत के चीज जो की luxury से जुड़ी होई हो वो अपने जो खास दोस्त है या पती है पत्री है उनको जरूर देना चाहिए जिससे संबद में एक खुश्बु आ सके अच्छे व्यवहार को अमल वे लाने से आपकी जिन्दगी और ज़्यादा बहतर हो जाएगी मैं ये चाहता हूँ कि इस में आप कोई धार्बिक अनुस्ठान अपने गर में जरूर करें क्योंकि ऐसा मौका आपको मिल रहा है जिसमें घर परिवार की नेगेटिविटी को खत्म हो सके खत्म कर सके और परिवार के सबी लोग मिलकर कोई चोटा सा ही हो बली पूजा पाठी पंडी जी बुला कर करवा है लेकिन कराना ज़रूर चाहिए इस महिने प्रेम संबंद और ज़्यादा प्रगार करने के लिए आपको इनिशेटिव लेना पड़ेगा आपको खुद आगे बढ़कर पहल करने पड़ेगी अगर आप इस महिने अपने परिवार को बता कर शादी के लिए आगे बढ़ना चाहती तो मैं आपको सलाह नहीं दूँगा इस महिने कुछ डेट्स में आपको बतारो जिनका सहरा अगर आप लेती हैं तो आपके लिए थोड़ा एलेट रहने का योग बन सकता है एक बीस एकीस सताइस और अठाइस तारीक आपके लिए शुब रहेगी है जब आप टैवल कर सकते हैं नया कोई काम कर सकते हैं रिलेशन की और बांडिंग के लिए मेहनत कर सकते हैं बात करते हैं विद्यारती और संतानसुक आप अपने जो अध्येयन हैं जो पड़ाई हैं उसके शेतर में आगे बढ़ाने के लिए आप परियास बहुत अच्छे कर लेंगे और इस वहने आपको गरहन और अंगारक दोश बार बार टेस्टराट करेंगे रोकेंगे परिशान करने की कोशिश करेंगे आप परिशान मत होईगा अपने लक्षे को ध्यान रखें के मुझे क्या करना है फिर उस लक्षे गनुसार आगे बढ़ते रहिए और सूरी के अरादरा और साथ में अंगारक दोश की पूजा करना नहीं बूलें आपके पास एक से बढ़कर एक बढ़िया आफसर आएंगे लोग कहते हैं कि बगवान के पास जाएंगे तो बगवान कहेंगे क्या क्या बुरे काम किये मुझे ऐसा लगता है बगवान ये पूछेंगे कि तुम्हें इतने खुशी के पल दिये थे, enjoy करना का जो time दिया था, तुम्हें enjoy क्यों नहीं किया, तो हमें हर पल खुश रहना चाहिए, खुशी पाने के लिए कोई काम न करें, खुश रहकर हर काम करें, खुशी अपना बिल जाएगी, technology का सारा जरूर लीजिएगा, students सभी किताबों में जरूर नहीं कि किताबों से पढ़कर ही आप आगे बढ़ सकते हैं, हो सकता आप ये videos, कुछ technology के साधन से भी, sorry, साधन से भी आप अपनी पढ़ाई को बहतर कर सकते हैं, जो लोग medical, technology से जुड़े वे लोग हैं, society से जुड़े वे लोग हैं, finance से जुड़े ल प्रसन होगे, आप किसी प्रतियों की परिक्षा में सफलता के लिए कड़ी बहनत जरू करें, इसके लिए मैं कुछ डेट्स बता रहा हूं जिसका ध्यान रखें, 20, 21 और 27 तारीक को आप इन डेट्स पर अपने apply कर सकते हैं, तो आपके लिए अच्छा रहेगा, health और enemies के अ अच्छा हो सकता है, लेकिन फिर भी रोग बाव में ग्रहन और 12 ताउस में अंगारदोश, आंकों से संब्धित और हड्डियों की तकलिव आपको जरूर दे सकते हैं, और seasonal बीमारी भी हो सकती है, हालांकि थोड़ी सी लापरवाही आपको परिशान कर सकते हैं, लेकिन रिष्टदारी बिजनस या जॉब में क्यों न हो, थोड़ा से ऐलर्ट जरूर रहिएगा, कुम राश्य वाले लोगों के लिए विशेश उपाय मैं लेकर आया हूँ, जिससे जुलाई माह को और भी ज़्यादा आशिरवाद युक्त बनाए जा सके, दस जुलाई को देख लोग हैं, जो कुछ मांसिक अशान्ती वाले लोग हैं, उन लोगों को मोती दान दें, नहीं तो सफेज चीज़ों के दान दें, 21 जुलाई के दिन भडली नवमी हैं, उस दिन सभी प्रकार के शुब और मांगली कारियों के खरीद फरुक्त करनी चाहिए, और उसके लिए भी कर सकते हैं, साथ में, शादी, सगाई, दुकान खरीदना, ग्रह प्रवेश करना, कोई प्रॉपटी के खरीद फरुक्त करने के लिए स्थ्रेष्ट मोहरत हैं, 27 जुलाई को अब सब के लिए स्थ्रेष्ट दिन है, अपने गुरु को याद करने का, गुरु दिक्षा प वहां जाकर किसी प्रकार का दान दक्षना जरूर देने चाहिए, 30 जुलाई को 57 मास का प्रतम सुभवार है, शुद्ध जल से उसमें तिल डालकर शिवलिंग पर अभिशे करना चाहिए, साथ ही सफेद और काले तिल शिवलिंग पर अर्पित करने चाहिए, और तीन सकते हैं, सुजाव हो तो वो भी बता सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं, और जोधपुर कारे बे संपर करके पूरी जानकारी बे आसल कर सकते हैं, आज के लिए बस इतना ही, मुझे अपने वानी को यहीं विराम देने के लिए इजाज़त दीजिए, प्यार भरा नमस्कार और आशरवाद 17th June, Frankfurt, Germany 18th June, Brussels, Belgium 19th June, Amsterdam, Netherlands For appointment, please call 176-2477-2522 गुरुदेव सुरेश्री माली जी से मिलने के लिए संपर करें 5 वा 8 July, Mumbai 932-237-7660 932-427-2446 30 June वा 1 July, Kolkata 983-160-2512 6 वा 7 July, Dubai 971-508-283-024 29 June वा 13 July, Delhi 011-4004-3004 14 July, हैदराबाद 15 July, Bangalore संपर करें 931-472-8165 982-902-6625 लोग कहते हैं कि खाली हाथ आए थे और खाली हाथ ही जाएंगे जबकि हमारे गुरुदेव सुरेश श्रीमाली जी कहते हैं भाग्य लेकर आए हैं और कर्म लेकर जाएंगे पर्सनल लाइफ से जुड़े हुए सवाल आप हमसे पूच सकते हैं गुरुदेव न केवल उन सवालों का जवाब देंगे बलकि आपकी समस्याओं को दूर करने के उपाए और बेतर जीवन जीने के कुछ सुजाओ भी देंगे इसके लिए आप गुरुदेव से पर्सनली मिल सकते हैं टेलिफोन अथवा वीडियो कॉन्फरेंसिंग के द्वारा भी सीधे सवाल पूच सकते हैं आप चाहे तो अपनी या परिवार के सदस्यों की संपूर्ण जन्मकुंडली का विशलेशन भी करवा सकते हैं ये जन्मकुंडली विशलेशन आप टेलिविजन के माध्यम से या फिर कंप्लीट फाइल भी प्राप्त कर सकते हैं इसके लिए आपको हमारी वेबसाइट www.grahoonkakakheel.co.in पर astrological services पर क्लिक करना होगा या सीधे हमारे इंडिया में आध्यात्मिक साधना सिध्धी केंद्र के इस नंबर पर जो है 0091-98290-26625 पर कॉल कर सकते हैं या WhatsApp भी कर सकते हैं अड्रेस सुरेश श्रीमाली, हाइकोट कॉलनी, जोदपुर, इंडिया कॉन्टैक नंबर है 0091-98290-26625 इमेल अड्रेस है info at the rate grahoonkakheel.co.in आप हमें वेबसाइट, फेस्बुक, यूट्यूब, इंस्टागरान और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं